नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Poco C3 में आप यहाँ पे auto call recording की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो auto call recording की सेटिंग करने के लिए आप यहाँ पे चले जाएंगे डायल पैड पे और डायल पैड पे जाने के बाद यहाँ पे सेटिंग पे चले जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे call recording का, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रिकॉर्डिंग नोटिफिकेशन का। तो आपको यहाँ पे call recording होने के बाद नोटिफिकेशन रिसीव करनी है, मतलब चाहिए, तो आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रिसीव कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे मैं बंद कर दूँगी कि मुझे नहीं चाहिए। और रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली कॉल पे आप यहाँ पे ऑन कर देंगे तो आपके यहाँ पे ऑल नंबर सेलेक्टेड हो जाएगा। तो ऑल नंबर यानी कि आपके जितने भी फ़ोन में नंबर्स हैं, सेव है, नहीं नहीं सेव है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सबकी call recording होगी। अगर सिलेक्टेड नंबर कर देंगे तो यहाँ पे कस्टम लिस्ट पे क्लिक करके आप कोई भी नंबर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी इतने नंबर मैंने ऐड कर रखे हैं, तो नया नंबर ऐड करने के लिए आपको प्लस के निशान पे जाना होगा। तो यहाँ पे आप रिसेंट में से ले सकते हैं, ग्रुप में से ले सकते हैं या फिर कॉन्टैक्ट में से। तो कॉन्टैक्ट में से जाके आप कोई सा भी नंबर एक ऐड कर लेंगे जिसका call recording आप करना चाहते हैं। तो इस टाइप से आप क्लिक कर लेंगे और ओके कर देंगे तो वो नंबर यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे call recording होनी स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन मुझे यहाँ से हटाना है तो यहाँ पे इसको क्लिक कर लूँगी और यहाँ पे इसको रिमूव पे क्लिक कर दूँगी और रिमूव कर दूँगी। तो यहाँ से ये नंबर का call recording अब नहीं होगा। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको चले जाना है बैक और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये अननोन नंबर भी ऑन है, मतलब यहाँ पे जो नंबर आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं है उसका नंबर भी यहाँ पे रिकॉर्ड होगा। तो अभी मैं यहाँ पे ये सब ना करके ऑल कॉल कर दूंगी, तो ऑल नंबर पे मैं क्लिक कर दूंगी, यानी कि जितने भी नंबर है मेरे को सबके call recording चाहिए। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको चले जाना है बैक और कोई भी नंबर यहाँ पे डायल करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली call recording होनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी मेरा ट्रू कॉलर एक्टिव है तो इस वजह से call recording नहीं होगी। आपका यहाँ पे ट्रू कॉलर हटा के डिफ़ॉल्ट सेटिंग में आप दूसरा वाला डाल देंगे तो यहाँ पे call recording होनी स्टार्ट हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो call recording आपकी हो जाएगी तो आपकी मिलेगी कहाँ पे, तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रिकॉर्डर का ऑप्शन, आप इस पे चले जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे थ्री लाइन पे चले जाएंगे और इसके बाद रिकॉर्ड कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इतनी call recording ऑलरेडी हो रखी है, तो यहाँ से आप प्ले करके सुन लेंगे। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।